हेलो फ्रेंड्स, colourful threads में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम ये मोजे बनाएंगे, अंगूठे वाले मोजे। इन्हें बनाने का तरीका बहुत आसान है। ये मैंने अपनी पुरानी कुर्ती से बनाए हैं। इस तरह की आपके पास कोई वुलन कुर्ती हो उससे बना सकते हैं। कॉटन की बनाना चाहे तो टी शर्ट से भी बना सकते हैं। लेगिंग से भी हम इसे बना सकते हैं, जो हमारे पास ऊनी लेगिंग होती है, या फिर इस तरह के थर्मोवेयर। कपड़ा स्ट्रेची होना चाहिए, किसी भी तरीके के कपड़े से बन सकता है। पुराने स्वेटर से भी आप socks बना सकते हैं। तो चलिए इन गर्म और आरामदायक मोज़ों को बनाना सीखते हैं। इन्हें बनाने का तरीका बहुत आसान है। सबसे पहले हम अपने पैरों का नाप लेंगे। उंगली से लेकर आपको एड़ी के बीच तक की लंबाई नापनी है, उसमें हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। पैरों का जो सबसे चौड़ा भाग है उसे हमें नापना है। ये करीब नौ इंच है, उसमें हम एक इंच ज़्यादा लेंगे, दस इंच लेंगे। पैर की लंबाई साढ़े नौ इंच है, उसमें मैंने डेढ़ इंच प्लस करके ग्यारह इंच लिया है। चौड़ाई नौ इंच है तो दस इंच लिया है। कपड़ा हमें चौड़ाई में खींचने वाला चाहिए। सुई धागे से हाथ से भी सिल सकते हैं या मशीन से भी सिलाई कर सकते हैं। मशीन की सुई के नम के लिए हम चौदह नंबर की सुई यूज करेंगे। वुलन कपड़े पे हम चौदह नंबर की सुई ही यूज करते हैं। कपड़े को बीच से फोल्ड करना है और आधी दूरी तक ही हमें सिलना है। इसमें भी हमें आधी दूरी तक सिलना है। मैंने इसे सिल लिया है। अब जो सिलाई का भाग है उसे हमें बीच में रखना है, लगभग बीच में। दूसरे को भी हम इसी तरीके से रखेंगे। दोनों किनारे में अंगूठे के लिए जगह रखनी है। कपड़े के ऊपर हमें पैर को रखना है और ड्रॉ कर लेंगे। अच्छी तरह से अंगूठे का भी शेप ड्रॉ कर लेंगे। दूसरे कपड़े के ऊपर दूसरे पैर को हमें रखना है। जहाँ हमने मार्क किया है उस पर हमें सिलाई कर लेनी है। दोनों पैरों का हमें अलग-अलग मार्किंग करनी चाहिए, नहीं तो कई बार एक ही पैर के दोनों मोजे बन जाते हैं। अब हम इनको सीधा कर लेंगे। मोजों को आप पैर में डालकर देख लीजिए, अगर वे ज़्यादा टाइट या लूज़ हों तो अभी हम इसे ठीक कर सकते हैं।
अब हम इनमें पाइपिंग लगाएँगे और एड़ी की सिलाई करेंगे। एड़ी की सिलाई आपको अपने पैर के हिसाब से करनी है, जितनी गोलाई देनी है। पाइपिंग के लिए मैंने तीन इंच चौड़ी स्ट्रिप ली है। स्ट्रिप को बीच से फोल्ड करना है। मोजे में एक किनारे से लेकर दूसरे किनारे तक हम इसे लगाएँगे। इस तरह से हमें रखना है। स्ट्रिप को खींच कर लगाना है। स्ट्रिप को ढीली लगाएँगे तो ये पैर में भी ढीला आएगा। खींच कर लगाएँगे तो पूरी फिटिंग आएगी। यहाँ तक हमें सिल लेना है। मोजे में मैंने स्ट्रिप लगा दी है। जो एक्स्ट्रा स्ट्रिप बची है उसे काट कर निकाल लेंगे। अब हमें एड़ी का भाग सिलना है। इसके लिए मोजे को उल्टा कर लेंगे। इसमें गोलाई देंगे। पहले मोजे को उल्टा कर लीजिए और अपने पैर के शेप के अनुसार आपको गोलाई देनी है। एक इंच या इससे ज़्यादा भी दे सकते हैं। एड़ी की सिलाई मैंने कर ली है। अभी आप इसे पहनकर देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। जितनी गोलाई की ज़रूरत है उतनी गोलाई हम देंगे। अब इसे सीधा करके देखते हैं। मोज़ा तैयार हो गया है। मैंने दोनों मोजे बना लिए हैं। देखिए कितनी अच्छी फिटिंग आई है। बहुत जल्दी ये बन गए हैं। फिटिंग अच्छी आई है, लेकिन ऊपर में पाइपिंग थोड़ी सी ढीली है। इसे हम सुई धागे से ठीक कर लेंगे। पाइपिंग यहाँ पे थोड़ी ढीली है। पाइपिंग को हम फोल्ड करेंगे। इस तरह अंदर दबा के सुई धागे से इसे हमें सिल लेना है। सिलने के बाद मोजा बिल्कुल फिटिंग हो जाएगा। देखिए बिल्कुल फिट।